दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपका उम्र 18 वर्ष से कम है और आप चाहते हो अपना एक माइनर का सेविंग अकाउंट खुलवाना, तो बने रहिए हमारे इस वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट हेल्प करने वाला हूं कि आप अपना माइनर के लिए कौन सा अकाउंट खुलवा सकते हो, उसमें आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलने वाले हैं और दोस्तों उसमें आपको पास क्या-क्या रिक्वायरमेंट, क्या-क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत है, सारा चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें।
I've lived a lot of lives.
Banking से रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोज आते रहते हैं, तो आप हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों अभी मैं आ चुका हूं एसबीआई के ऑफिशियल वेबसाइट पे और यहां पे आपको एसबीआई के अकाउंट में ही माइनर अकाउंट बताने जा रहा हूं कि आप अपना माइनर अकाउंट कैसे खुलवा सकते हो और कैसे कैसे आपको यहाँ पे क्या सारा प्रोसेस है, क्या क्या आपको बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, सब कुछ यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो लिंक है मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, सिंपली आप उस पर क्लिक करके इस वेबसाइट पर आ सकते हो। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो सेविंग अकाउंट फॉर माइनर। दोस्तों यहाँ पे माइनर के लिए दो सेविंग्स अकाउंट हैं। सबसे पहली अकाउंट है दोस्तों पहली कदम और दोस्तों जो दूसरी अकाउंट है वो है पहली उड़ान। गाइज यहाँ पे मैं आपको बता दूं, अगर आपका उम्र एक साल से लेके दस वर्ष के बीच में है तो यहाँ पे आपके लिए पहली कदम अकाउंट है। और दोस्तों वही हम बात करें तो अगर दोस्तों आपका दस वर्ष से लेके सत्रह वर्ष तक अगर आपका उम्र है तो यहाँ पे आप पहली उड़ान अकाउंट खोल सकते हो। तो सबसे पहले आइए जान लेते हैं ये दोनों अकाउंट में आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलने वाली हैं। तो गाइज़ यहाँ मैं आपको बता दूं, ये जो दोनों अकाउंट है इसमें आपको बैलेंस मेंटेन रखने की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल जीरो बैलेंस अकाउंट है। और दोस्तों यही हम बात करें तो ये दोनों अकाउंट में आपको चेकबुक की फैसिलिटीज और इसमें आप मैक्सिमम पैसे दोस्तों अप टू टेन लाख रुपीज़ रख सकते हो। तो गाइज़ यहाँ पे मैं आपको बता दूं, जो पहली कदम है इसमें आपको चेकबुक की फैसिलिटी मिल जाती है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो चेकबुक पे सिग्नेचर होगा वो आपके गार्जियन करेंगे। और गाइज़ वहीं पे आपका जो पहली उड़ान अकाउंट है तो गाइज़ यहाँ पे भी आपको चेकबुक की फैसिलिटी मिल जाती है और यहाँ पे अपने अकाउंट पे यूनिफॉर्मली साइन करके किसी को भी चेक दे सकते हो। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें तो दोस्तों इस अकाउंट में आपको डेबिट कार्ड भी मिल जाती है दोनों सेविंग्स अकाउंट में। पहली कदम में भी आपको आपका डेबिट कार्ड मिलता है और दूसरी अकाउंट में भी आपको डेबिट कार्ड मिलती है। और दोस्तों दोनों में आपको एक दिन में पाँच हज़ार रुपीज़ तक आप विड्रॉ कर सकते हो, अपने एटीएम से पैसे निकाल सकते हो। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें तो इसमें आपको मोबाइल बैंकिंग की भी फैसिलिटीज मिल जाती है। मोबाइल बैंकिंग में आपको लिमिटेड ट्रांजैक्शन का राइट रहता है और दोस्तों यहाँ पे दोनों में अप टू सेम ही है। तो गाइज़ यहाँ पे मैं आपको बता दूं, जो पहली कदम अकाउंट है इसमें आप आईएमपीएस नहीं कर सकते हो, लेकिन दोस्तों वही जो पहली उड़ान अकाउंट है इसमें आप आईएमपीएस कर सकते हो, जो कि दोस्तों पर डे आप टू थाउजेंड के यहाँ पे अराउंड आप आईएमपीएस कर सकते हो। वही दोस्तों हम बात करें तो दोस्तों इस अकाउंट में आपको overdraft against fixed deposit for parent guardian subject to fulfilling other terms and conditions. तो गाइस यहाँ पे आपको ओवरड्राफ्ट अगेंस्ट फिक्स्ड डिपॉजिट पे मिल जाता है। वहीं दोस्तों आपको पहली पहली उड़ान अकाउंट में आपको नो ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटीज आपको नहीं मिल पाती है।
तो गाइज़ यहाँ पे आप सारा प्रोसेस देख सकते हो। और दोस्तों यहीं हम बात करते हैं दोस्तों जो पहली उड़ान अकाउंट है, इसमें दोस्तों आपको आपका एक्सीडेंट का इंश्योरेंस कवर एसबीआई की तरफ से आपको मिलता है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं, यहाँ पे गाइस मैं नीचे आता हूँ और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूँ दोनों अकाउंट में आपको इंटरनेट बैंकिंग की फैसिलिटीज मिल जाती है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको व्यूइंग राइट और यहाँ पे आपको लिमिटेड राइट मिलती है। दोस्तों यहाँ पे आपको फुल राइट नहीं मिल पाएगी। और दोस्तों यहाँ पे आपका जो पर डे का ट्रांजेक्शन है वो फाइव थाउजेंड है। आप फाइव थाउजेंड से अपने अकाउंट में ज़्यादा ट्रांजेक्शन नहीं कर सकते हो। तो गाइस यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि आपको यहाँ पे क्या-क्या आपके अकाउंट के फीचर्स हैं। तो आइए हम जान लेते हैं कि इस अकाउंट के लिए आपको क्या-क्या एलिजिबिलिटी है, क्या-क्या आपके पास होना चाहिए तो आप इस अकाउंट को खोल पाओगे। तो अभी दोस्तों आप देख सकते हो पहली कदम जो अकाउंट है ये माइनर के लिए अकाउंट है। किसी भी एज में अगर माइनर हो तो ये अपना अकाउंट खुलवा सकता है। और ये जो अकाउंट है आप अपने पेरेंट और गार्जियन के डॉक्यूमेंट एक साथ सबमिट करके उनके साथ खुलवा सकते हो। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें तो यहाँ पे पहली उड़ान जो अकाउंट है ये माइनर जिनकी उम्र दस वर्ष से ज़्यादा है वो अपनी सिग्नेचर करके यहाँ पे अपना अकाउंट खुद के नाम पे खुलवा सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो पहली कदम अकाउंट है ज्वाइंटली विथ पेरेंट गार्जियन है। और दोस्तों यहाँ पे जो पहली उड़ान अकाउंट है ये सिंगली ऑपरेटेड, आप खुद से ऑपरेट यहाँ पे कर सकते हो। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको केवाईसी रिक्वायरमेंट्स, यहाँ पे आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जो पहली कदम अकाउंट है तो यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ लगेगा और यहाँ पे आपके आधार, आपके पेरेंट का आधार कार्ड और पैन कार्ड लगेगा। मान लीजिए दोस्तों अगर आपके पेरेंट का पेन नहीं है तो वहाँ पे आप फॉर्म सिक्सटी यहाँ पे जमा कर सकते हो। वहीं गाइस हम बात करें तो पहली उड़ान में भी आपको डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट लगेगा और आप जो माइनर हो माइनर का ही आधार कार्ड और उसका पैन कार्ड लगेगा। अगर माइनर का आप पैन कार्ड नहीं बनाए हो अभी तक तो मैंने उसके लिए एक वीडियो डाल दिया है अपने चैनल पे, सिंपली आप वहाँ पे जाके अगर आप माइनर हो फिर भी आप अपना पैन कार्ड बना सकते हो। तो गाइस वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो मेरे वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, आप उस वीडियो को देख सकते हो। अगर गाइस किसी माइनर के पास उसका पैन कार्ड नहीं है तो वो सिंपली दोस्तों फॉर्म सिक्सटी को फिल करके अपना अकाउंट को खुलवा सकता है। वहीं गाइस हम बात करें तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो इस अकाउंट की आपको अदर फीचर्स देखने को मिलती है, जैसे कि interest rates as applicable to saving account calculated on a daily balance. यहाँ पे गाइस ये आप देख सकते हो इसमें आपको नॉमिनी, आप नॉमिनेशन भी इसमें नॉमिनी को भी आप ऐड कर सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो ट्रांस, यहाँ पे transferability of accounts of any SBI branch without changing the account number. यहाँ पे आप किसी भी एसबीआई के ब्रांच में आप अपना अकाउंट को चेंज कर सकते हो, ट्रांसफ़र कर सकते हो, आपका बिना अकाउंट नंबर चेंज हुए। गाइस यही सब इनका फैसिलिटी है जैसा कि आप देख सकते हो। और यहाँ पे आपको कोई चार्जेस भी नहीं देना पड़ेगा। तो यहाँ पे तो हो गई इस अकाउंट की बात। अब आइए हम जान लेते हैं कि यहाँ पे आप इस अकाउंट को कैसे खुलवा पाओगे। तो गाइस यहाँ पे मैं आपको बता दूँ जो माइनर के अकाउंट है गाइस यहाँ पे आप अपना डिटेल्स देके इसको ऑनलाइन नहीं खुलवा सकते हो, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आप अपना डिटेल्स लेके आप अपना अकाउंट नहीं खुलवा सकते हो। तो यहाँ पे आपको सिंपली अपने बैंक में विजिट करना होगा और वहाँ पे आपको अपनी डॉक्यूमेंट्स जो यहाँ पे आपको केवाईसी रिक्वायरमेंट्स में आपको डॉक्यूमेंट देखने को मिलती है, वो डॉक्यूमेंट्स आपको अपने बैंक में फिल जमा करनी होंगी और वहाँ से आपको अपनी अकाउंट खुलवानी होगी। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, जो पहली उड़ान अकाउंट है ये आप खुद से जाके बैंक में खुलवा सकते हो, लेकिन गाइज वहीं जो पहली कदम अकाउंट है वो अगर आप एसबीआई ब्रांच में अकेले जाते हो तो वो आपका अकाउंट नहीं खोल पाएंगे। इसके लिए गाइज आपको अपने पेरेंट्स को साथ ले जाना होगा और दोस्तों आपके प्रूफ के साथ अपने आपको पेरेंट्स का भी प्रूफ बैंक में लेके जाना होगा। वहीं पे दोस्तों आपका जो अकाउंट है वो खोल दिया जाएगा। तो गाइज यहाँ पे मैं आपको बता दिया हूँ कि आप एसबीआई में अपना माइनर सेविंग अकाउंट कैसे खुलवा सकते हो। गाइज इसके लिए मेरे पास काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे कि आप हमें बताइए कि हम एसबीआई में अपना माइनर सेविंग अकाउंट्स कैसे खुलवा पाएँ। तो यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो बना दिया हूँ। मुझे उम्मीद है कि यहाँ पे इस रिलेटेड आपकी सारी डाउट क्लियर हो गई होंगी। अगर भी आपको कोई भी डाउट होती है तो आप हमें वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप हमें पूछ सकते हो, वहाँ पे मैं आपको एक एक करके रिप्लाई दे दूंगा। ओके दोस्तों, वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अपने अगले किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।